नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। राहु कैसे परेशान करता है, ऐसे कौन सी चीज़ें हमारे साथ होती है, कौन से ऐसे संकेत हमें मिलते हैं, कौन कौन से हमारे अंदर ऐसी हरकतें आने लगती हैं जिससे कि हम पहचान सकते हैं कि हमारा राहु ख़राब है। राहु ख़राब होने के कारण ये सारी दिक्कतें, ये सारे संकेत हमें मिलते हैं। जैसे कि जिस भी व्यक्ति का राहु खराब होगा, ऐसा व्यक्ति स्वभाव से बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़ करने वाला होगा। हर बात पे चिड़चिड़ाएगा, हर बात पे चिड़चिड़ करेगा। इतना ज़्यादा चिड़चिड़ापन इसके अंदर भर जाएगा कि उसे समझ ही भी नहीं आता कि किस बात पे चिड़चिड़ होनी है, किस बात पे नहीं होनी है। ऐसे लोग घर में हमेशा माहौल कैसा बना के रखते हैं, बिल्कुल कलह का, कलेश का माहौल बना कर रखते हैं जिनका राहु गड़बड़ होता है। ऐसे व्यक्तियों को नशे की बहुत ही गंदी आदत लगती है, उसे पता ही नहीं है वो कब पी रहा है, सुबह पी रहा है, दोपहर पी रहा है, शाम को पी रहा है, पी के उसके साथ क्या हो रहा है, बिल्कुल होश में नहीं रहता, जिनका राहु बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। बात बात पर तेज गुस्सा, एकदम अग्रेसिव हो जाना, तोड़ फोड़ मचा देना, घर में ऐसी स्थिति उत्पन्न कर देना कि घर का माहौल ही बिल्कुल गिर जाना, रात में सोते समय बार बार ऐसे लोगों की नींद टूटती है, बार बार, जिनका राहु गड़बड़ होता है। रात में सोते समय बुरे सपने आते हैं, ऐसे लोगों को बेचैनी महसूस होती है, बेचैन होकर इधर उधर ये ऐसे लोग घूमने लगते हैं। पेट से संबंधित ऐसे लोगों को बीमारियां पकड़ती हैं, चाहे वो पेट में दर्द हो, चाहे पेट से संबंधित कैसी भी बीमारी हो। राहु यहाँ तक कि पेट का ऑपरेशन भी करा देता है जब राहु बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। तो ऐसे व्यक्तियों में गंदे तरीके से रहते हैं, ऐसे व्यक्ति साफ़ सुथरे नहीं रहते, इनके नाखून आप देखेंगे बड़े बड़े रहते हैं, बाल धुले ही नहीं, गंदे हैं बाल, और एक एक हफ्ते में नहा रहे हैं। तो जिनका राहु ख़राब होता है तो ये सारे लक्षण इनके अंदर पाए जाते हैं, ये सारे संकेत होते हैं जिससे कि हम हंड्रेड परसेंट अंदाज़ा लगा लेते हैं, हंड्रेड परसेंट हमें श्योर हो जाना चाहिए कि हाँ, इस बंदे का राहु ख़राब है, राहु गड़बड़ है। तो हमें क्या करना चाहिए, राहु के उपाय करने चाहिए, अपने आप में सुधार लाना चाहिए जिससे कि हम इसके दुष्प्रभावों से खुद को बचा सकें। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।